जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel dream job with Ankit. दोस्तों, आज यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा आयोजित वन रक्षक एवं वन जीव रक्षक की परीक्षा थी और ये 10 बजे से लेकर साढ़े बारह बजे के बीच 21 अगस्त को संपन्न हो चुकी है। अब इसका पेपर हमें मिल चुका है, हमने इसकी आंसर की बना दी है। इसमें टोटल 80 क्वेश्चन हिंदी के थे, जिसमें से आ, शायद सात या आठ क्वेश्चन जो है वो पैसेज के थे, तो पैसेज के हमने यहाँ पे डिस्कस नहीं किया है। बाकी हमने आ, सारे जो भी ग्रामर के क्वेश्चन थे हमने पूरे कंप्लीट डिस्कस कर लिए हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारे साथी राजपाल सिंह द्वारा लिखित एक पुस्तक है समान हिंदी बाई राजपाल सिंह। ये आपको अमेजन पर भी मिल जाएगी। आपको इस पुस्तक से लगभग 90-95% क्वेश्चन आपको एग्जैक्ट हूबहू मिल जाएंगे। वैसे तो पूरे क्वेश्चन मिल रहे हैं, लेकिन इससे कभी कभी आप ढूंढने में जो है आपको असमर्थता होती है, तो वाक्य जो है सेंटेंस चेंज रहता है बहुत, तो आपको सेम टू सेम मिल जाएंगे। अब मैं आपको भी प्रूफ दिखाता हूँ। प्रूफ में हमने यहाँ पे ज़्यादा तो नहीं, लेकिन कम से कम पंद्रह बीस क्वेश्चन के हमने यहाँ पे स्क्रीनशॉट करके रखे हुए हैं, जो मैं आपको भी दिखाता हूँ। क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन ढूंढने में थोड़ा सा दिक्कत होती है, इस वजह से मैंने ज़्यादा नहीं रखा है। मैं आपको जो मेन मेन क्वेश्चन है आपको दिखा देता हूँ। बाकी आप पुस्तक में आप ढूंढेंगे तो आपको सब मिल जाएगा। पुस्तक का नाम एक बार फिर से देख लीजिए, समान हिंदी बाई राजपाल सिंह। अब यहाँ पे चलते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी प्रेमचंद की कृति नहीं है, यानी प्रेमचंद की रचना कौन सी नहीं है। तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर हो जाएगा मैला आंचल। मैला आंचल किसकी है? तो फणीश्वर नाथ रेणु की। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, आना जाना में अपेक्षित विराम चिन्ह है। आना जाना में यहाँ पे योजक चिन्ह लगेगा। योजक चिन्ह क्या होता है, जिसे आप ये आप देख रहे होंगे इस तरह से चिन्ह रहता है, जो कि यहाँ पे जोड़ने का काम करता है, यहाँ पे बीच में लगा रहता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा योजक चिन्ह। निम्नलिखित में से किस वाक्य में विराम चिन्हों का सही प्रयोग नहीं हुआ है? तो सही प्रयोग यहाँ पे बात की गई, बाकी तो सभी में हुआ है, लेकिन सही प्रयोग कहाँ पे नहीं हुआ है। तो यहाँ पे सिर्फ डी ऑप्शन ऐसा है, यहाँ पे सही प्रयोग नहीं हुआ है। देखिए यहाँ पे हे प्रभु मुझे शक्ति दो, यहाँ पे भी सही प्रयोग हुआ है। और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, आया या नहीं प्रश्न पूछा जा रहा है। यहाँ पे राम राम, ये भी संबोधन, ये भी सही पूछा। यहाँ पे देखो निरा बालक है, कामा परंतु, यहाँ पे कामा और परंतु दोनों का प्रयोग किया गया है। या तो यहाँ पे कामा न लगाइए या तो फिर आप परंतु न लगाइए, तब यहाँ पे ये यूज हो जाएगा। परिपत्र कब जारी किया जाता है? तो यहाँ पे जो इसका सही आंसर हो जाएगा संबद्ध या अधीनस्थ कार्यालयों के साथ पत्राचार के समय परिपत्र जारी किया जाता है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन सही हो जाएगा। हमने पत्र लेखन पे एक वीडियो बनाया था, आ, मुझे यहाँ पे पड़ा होगा कहीं पे, प्लेलिस्ट में हमारी आप आएंगे तो मिल जाएगा आपको।
ये हिंदी व्याकरण है। इस व्याकरण के अंदर आपको देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ, ज़्यादा डिटेल में तो मैंने नहीं बनाया था, लेकिन यहाँ पे देखिए पत्र लेखन का मैंने एक वीडियो बनाया था। इस पर आपको इस सारे औपचारिक, अनौपचारिक और बहुत सारे आपको इसके ऑप्शन मिल जाएंगे। बाकी ग्रामर पे हमने ज़्यादा वीडियो नहीं बनाए हैं, ग्यारह वीडियो हमने बनाए हैं। आप ये देखेंगे तो आपको जो कन्फ्यूजन वाले जितने भी टॉपिक रहते हैं यहाँ पे, पुर्तगाली हो गया, तुर्की भाषा, सब ये सारे जो संज्ञा से लेकर सर्वनाम तक जो भी यहाँ पे हैं, मैं सबने इसमें हमने डिस्कस कर लिया है। अब चलिए नीचे चलते हैं। शायद कल निकुंज यहाँ आए, वह किसका उदाहरण है? तो शायद यहाँ पे खुद ही संदेह दर्शा रहा है, तो यहाँ पे संदेहवाचक वाक्य हो जाएगा। गीता ने कहानी लिखकर पुरस्कार प्राप्त किया, तो यहाँ पे ये हो जाएगा संयुक्त वाक्य। चूँकि संयुक्त वाक्य मैं आपको दिखा देता हूँ, जो संयुक्त वाक्य होता है इसका योजक चिन्ह होता है और, एवं, तथा, या, अथवा, इसलिए, अतः, फिर भी, तो, नहीं तो, किंतु, परंतु, लेकिन, ये सब यहाँ पे संयुक्त वाक्य का प्रयोग होता है इसमें संयुक्त वाक्य में। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो मैं यहाँ पे गीता ने कहानी लिखकर पुरस्कार प्राप्त किया, तो यानी अगर देखा जाए तो इस तरह से हो सकता है ये गीता ने कहानी लिखी और पुरस्कार प्राप्त किया, तो यहाँ पे और भी हो सकता है। तो यहाँ पे ये इसका जो आ, मैं मानता हूँ वो संयुक्त वाक्य हो जाएगा। तीसरा है, सॉरी नेक्स्ट है सातवां, मैंने एक बूढ़े आदमी को देखा जो बहुत बीमार था। तो यहाँ पे आपको ये पॉइंट पकड़ना है कि जो, तो जो की होता है या फिर जो होता है, नीचे आपको दिखाता हूँ मैं, की, जो, क्योंकि, जितना, उतना, ये सब जहाँ पे योजक चिन्ह यहाँ पे ये सब आए वो मिश्रित वाक्य हो जाता है। दोस्तों मैं यहाँ पे पीडीएफ मैंने बनाया था वाक्य का, लेकिन मैं शायद मुझे लग रहा है मैं वीडियो नहीं बनाया था, तो मैं आने वाले समय में इसका वीडियो बना दूंगा। यहाँ पे आपको बहुत जो है अच्छे तरीके से समझाया गया, एक एक पॉइंट जो भी कंफ्यूजन वाले हैं मैंने सारा कुछ यहाँ पे डिस्कस किया है। अब यहाँ पे इसका जो आंसर हो जाएगा मिश्र वाक्य हो जाएगा। अब पैसेज मैं यहाँ पे छोड़ दे रहा हूँ, आठ से ग्यारह तक क्वेश्चन है। पैसेज तो जो रहता है उसका आंसर पैसेज में ही रहता है, तो पैसेज मैं यहाँ छोड़ दे रहा हूँ। अब मैं नीचे आता हूँ बारह नंबर पे, अभय और उभय के समरूपी निराथ निरा भिन्नार्थक है। तो यहाँ पे अभय का मतलब होता है जिसको डर ना लगे, तो डर किसे नहीं लगेगा, निडर को डर नहीं लगेगा। उभय उभयनिष्ठ होता है, दोनों होता है, तो ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यहाँ पे चपला या चपल, तो चपला का मतलब होता है बिजली और चपल जो होता है वो तेज होता है। और यहाँ पे कोई ऑप्शन ऐसा है नहीं जिसमें बिजली सबसे पहले नंबर पे हो, तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका सही हो जाता है। आप एक भी जानते होंगे तो आप इसका आंसर सही लगा देंगे। सही अर्थ जाने, सही अर्थ वाले श्रुति सम भिन्नार्थक युगल का चयन कीजिए, यानी जो जोड़ा एकदम सही बैठता हो यहाँ पे, तो शीत का मतलब ठंडा होता है और शीत का मतलब तेज किया गया, तो यहाँ पे इसका जो सी आंसर है वो सही हो जाएगा।
नेक्स्ट है, किस विकल्प में सही विलोम युग्म है? तो इसमें करुण और निष्ठुर, यहाँ पे ये विकल्प एकदम सही है। केंद्रित और अधिकता में क्रमशः प्रत्यय इस प्रकार है, तो केंद्रित इत यहाँ पे तो इत प्रत्यय हो जाएगा और इसमें ता लास्ट में है तो यहाँ पे ता प्रत्यय हो जाएगा, तो यहाँ पे ये सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अली शब्द के अनेकार्थी शब्द हैं, तो अली का भंवरा और कोयल होगा। इसका प्रूफ मैं राजपाल या राजपाल सिंह की बुक जो है इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों देखिए यहाँ पे अली, भंवरा और कोयल, भंवरा और कोयल यहाँ पे अली दिया हुआ है, ये आप देख पा रहे होंगे। यूनिवर्सल समान हिंदी इस पुस्तक का नाम है, द्वारा राजपाल सिंह। अनेकार्थी शब्द में ये आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका तो आप जानते ही होंगे, पत्नी का पर्यायवाची शब्द भार्या और प्राणप्रिया होता है। ऊपर आते हैं, यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सी वर्तनी सही है? तो यहाँ पे इसकी जो सही वर्तनी हो जाएगी वो चहर दीवारी हो जाएगा। इसका भी प्रूफ मैं आपको दे देता हूँ। यहाँ पे इस पुस्तक में आपको सारे प्रूफ मिल जाएंगे एग्जैक्ट हूबहू। दोस्तों देखिए यहाँ पे चार दीवारी और चहार दीवारी, तो यहाँ पे चार दीवारी अशुद्ध है और चहार दीवारी शुद्ध है। इसको मैं आपको ऊपर ले जाके दिखाता हूँ। 213 नंबर पेज पे आपको मिल जाएगा अशुद्ध शुद्ध। पुस्तक का नाम वही है आप जैसा मैम ने बताया था, यूनिवर्सल सामान्य हिंदी, राजपाल सिंह। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा चहार दीवारी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी वर्तनी सही है? तो यहाँ पे कौतूहल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महेश गीत गा रहा था, तो यहाँ पे एक क्रिया हो रही है यानी हो रही थी, तो यहाँ पे अपूर्ण भूत हो जाएगा। जो क्रिया कंप्लीट नहीं होती तो वो अपूर्ण मानी जाती है। तो यहाँ पे पास्ट की बात हो रही है तो अपूर्ण भूत इसका सही आंसर हो जाएगा। सत्संग में जाने के बाद मन को शांति मिली है, किस दिए गए वाक्य का काल बचाए पहचानिए। तो यहाँ पे सामान्य भूत, अपूर्ण भूत और आसन्न भूत। अपूर्ण भूत मैंने आपको बता ही दिया है। सामान्य भूत में सिर्फ जो सामान्य वाक्य रहता है, यहाँ पे आसन्न भूत दिया है, मैं आपको दिखा देता हूँ आसन्न भूत क्या होता है। दोस्तों क्रिया के जिस रूप से यह ज्ञात हो कि क्रिया अभी अभी पूर्ण या समाप्त हुई उसे आसन्न भूत कहते हैं। ये भी यहाँ पे आपको इस पुस्तक में मिल जाएगा। तो यहाँ पे अभी ये क्या हुआ है, अभी सत्संग में जाने के बाद मन को शांति मिली, यानी वहाँ पे जाने के बाद शांति मिली है, यानी तुरंत या फिर अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पे ये क्रिया समाप्त हुई है। बाकी यहाँ पे और कोई वाक्य इस पे सही नहीं बैठेगा, तो यहाँ पे भी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस वाक्य में संदिग्ध वर्तमान काल है? तो यहाँ पे रीना पढ़ पढ़ती होगी, यहाँ पे इस वाक्य में संदिग्ध यानी संदेह है, क्लियर नहीं हो पा रहा है कि ये कार्य हो रहा है कि नहीं हो रहा है।
चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार है? तो ये रूपक अलंकार है। इसका भी प्रूफ मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों देखिए यहाँ पे 346 नंबर पेज पे आप आएंगे तो यहाँ पे रूपक अलंकार सेम टू सेम आपको वही उदाहरण मिल जाएगा, चरण कमल बंदो हरिराई। ये क्वेश्चन असिस्टेंट अकाउंटेंट परीक्षा 2015 में पूछा गया था, यूपी पीजीटी 2011 में पूछा गया था। यहाँ पे चरण उपमेय को कमल उपमान मान लिया गया है, अर्थात चरण यानी उपमेय पर कमल उपमान का अभेद आरोप है, ऐसा यहाँ पे दिया गया है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा रूपक। जानने की इच्छा रखने वाले को जिज्ञासु बोला जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर हो जाएगा आज्ञा। और वहीं पे निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग पूछा गया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा विवाह। अभी ये लेखपाल में भी पूछा गया था। निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी सही है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा विधाता। यहाँ पे सर्वश्रेष्ठ में गलत है, यहाँ पे जो मूर्धन्य शाह होना चाहिए था और यहाँ पे छोटी ई की मात्रा लगनी चाहिए थी, ये भी गलत हो जाएगा, इस वजह से ये सही है। दोस्तों अभी हमने आपको बताया था एक कौतूहल वाला, देखिए यहाँ पे ये कौतूहल बड़े ऊ की मात्रा यहाँ पे लगी हुई है, ये यहाँ पे इस पुस्तक में भी ये भी दिया हुआ है। तो यहाँ पे आविर्भाव का तिरोभाव हो जाएगा, इसका प्रूफ मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे यूनिवर्सल समान हिंदी राजपाल सिंह, यहाँ पे आप आएंगे तो आविर्भाव तिरोभाव, यहाँ पे ये हाईलाइट करके भी दिया गया था, आविर्भाव का तिरोभाव होता है। अब आते हैं नीचे, निम्नलिखित में से सही विलोम युग्म नहीं है, तो यहाँ पे गुप्त का मुक्त ये नहीं होगा, ये यहाँ पे गलत है। तो गुप्त का मतलब यहाँ पे प्रकट होना चाहिए, गुप्त मतलब किसी चीज़ को छुपाना और प्रकट करके यानी दिखाना, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा। कोप का विलोम शब्द यहाँ पे कृपा हो जाएगा, इसको भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे गुप्त का प्रकट यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे देखिए कोप का कृपा, कोप कृपा, ये सभी आंसर आपको इस पुस्तक में मिल जाएंगे। अब यहाँ पे लघु का समानार्थी शब्द है, तो लघु का यहाँ पे शोणित होगा, इसको भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए रक्त का लहू, शोणित, रुधिर, लोहू, खून, तो इसका सही आंसर हो जाएगा शोणित। तो यहाँ पे अनी का सही पर्यायवाची यहाँ पे सेना हो जाएगा। हाईलाइटर ले लेता हूँ, यहाँ पे मैंने भूल गया था लगाने के लिए, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा सेना हो जाएगा। वनिता शब्द का पर्यायवाची शब्द है, वनिता का यहाँ पे महिला हो जाएगा। दोस्तों देखिए यहाँ पे स्त्री का पर्यायवाची यहाँ पे वनिता लिखा हुआ है। नेक्स्ट है उपकार को मानने वाला, तो उपकार को जो मानता है उसे कृतज्ञ बोला जाता है और जो नहीं मानता उसे कृतघ्न बोला जाता है। तो यहाँ पे मानने वाला पूछा है तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
जो दिखाई ना दे, तो जो दिखाई नहीं देगा उसे अदृश्य ही बोला जाएगा। निम्नलिखित में से सही विलोम युग्म है, दीर्घकाय कृशकाय, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिखा रहे हैं, कुछ नहीं दिखा रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे सारे क्वेश्चन हैं, मैं आपको सारे नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा दिखाएंगे तो आपको समय ज़्यादा जाएगा। अभी मैंने आपको बताया था ना, देखिए किए गए उपकारों के मान जो मानता है कृतज्ञ होगा, जो नहीं मानता कृतघ्न होता है। ये देखिए कृशकाय का यहाँ पे दीर्घकाय हो जाएगा। हमने सभी रख लिए हैं लेकिन मैं आपको पूरा नहीं दिखा रहा हूँ। अभी ऊपर आते हैं, अब ये भी पैसेज है, इस पैसेज को मैं छोड़ देता हूँ। यहाँ पे लालसा शब्द के दो पर्यायवाची हैं, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा इच्छा और आकांक्षा। और जाति शब्द का बहुवचन रूप क्या होगा, तो जाति का यहाँ पे जातियाँ हो जाएगा। आपको यहाँ पे चंद्र बिंदु देख लेना है। ये ईकारांत होता है, जब ईकारांत यहाँ पे ई मात्रा छोटी मात्रा लगी रहती है तो यहाँ पे यहाँ हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा फूल हो जाएगा, इसका पुष्प होता है। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है तो कृपा होगा, जिसमें री लगा रहेगा वो सभी तत्सम शब्द होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम शब्द है, तो इसका हो जाएगा सपत्नी, इसका तद्भव हो जाएगा सौत। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है, यानी कि तत्सम पूछा गया है, तो यहाँ पे बाकी सभी तद्भव हैं, मयूर तद्भव नहीं है तो मयूर यहाँ पे तत्सम है। स्कंद का तद्भव रूप है तो स्कंद का कंधा हो जाएगा। निम्नलिखित में से हरिद्रा का, तो इसको सभी जानते होंगे, हल्दी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस वाक्य में अपादान कारक, तो अपादान कारक क्या होता है, अलग होने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो बिल्ली छत से कूद पड़ी, तो यहाँ पे बिल्ली छत से अलग हो रही है, इस वजह से इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे निम्नलिखित में से सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची हैं, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा बी होगा, वदन, आनन और आस्य, ये सभी पर्यायवाची हैं मुख के। चाय शब्द का प्रयोग किस वचन में होता है, तो चाय शब्द एक वचन में प्रयोग किया जाता है। और भारतीय शब्द का बहुवचन है, तो यहाँ पे बाकी के सभी ऑप्शन गलत हैं, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा भारतीयों। अब आते हैं यहाँ पे लोकोक्ति और मुहावरे पे, तो अति का भला न बरसना, अति की भली न धूप, अति का भला न गरजना, अति की भली न चूप। तो इसका सही आंसर हो जाएगा किसी भी बात या वस्तु का अधिक होना ठीक नहीं है, यानी ज़्यादा बरसना भी सही नहीं है और ज़्यादा धूप भी सही नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी। अपनी करनी पार उतरनी लोकोक्ति का अर्थ होगा अपने अच्छे कर्म से ही व्यक्ति का कल्याण होता है। आटा गीला होना, कठिनाई में पड़ना।
और यहाँ पे और कोई ऑप्शन सही नहीं है। फूंक फूंक कर पैर रखना तो सोच विचार कर काम करना। वह चम्मच से चावल खाता है तो यहाँ पे से का प्रयोग किया जा रहा है, तो से का प्रयोग करण के लिए किया जाता है, करण से या के द्वारा। फिर गहने अलमारी में है तो यहाँ पे में का प्रयोग किया गया है तो ये हो जाएगा अधिकरण में पर। आ बैल मुझे मार तो जानबूझकर मुसीबत में पड़ना। अगर आप बैल को बोलेंगे कि ये मुझे मारिएगा तो क्या होगा, आपको जानबूझकर मुसीबत मोल लेंगे। इत्यादि शब्द का संधि विच्छेद बताइए तो यहाँ पे इति धन आदि हो जाएगा। शुभ इच्छा, शुभ धन इच्छा। व्याकरण की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो वो आदमी अच्छा नहीं है। यहाँ पे हमारी समझ से यही वाक्य शुद्ध है, बाकी सभी अशुद्ध है। देखिए यहाँ पे मेरे को तो सही, यहाँ पे मेरे को ही गलती है। प्रत्येक यहाँ पे एक दूध का गिलास होता नहीं है, एक गिलास दूध होना चाहिए। एक यहाँ पे प्रत्येक चित्र बुरे नहीं होते, यहाँ पे देखिए प्रत्येक के साथ में बुरे का प्रयोग किया गया है तो यहाँ पे ये सही नहीं होगा। यहाँ पे एक वचन का प्रयोग करना चाहिए था। निम्नलिखित में से तो यहाँ इसका जो सही ऑप्शन आंसर होगा मैं बता दे रहा हूँ आपको बी होगा। वाक्य की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? यहाँ पे अशुद्ध पूछा गया है तो कृपया आप ही बताएं ये सही है। बंदूक एक बहुत ही उपयोगी शस्त्र है। शस्त्र का मतलब वो होता है जिसको ऐसा ऐसा हथियार जिसे आप अपने पास रख के अपने अपने शरीर से टच करके मारते हैं तो वो शस्त्र होता है। अस्त्र जिसे आप फेंक कर मारते हैं तो अस्त्र होता है। यहाँ पे ये भी सही है। पुलाव बहुत लजीज है, उसके प्राण पखेरु उड़ गए, तो ये भी सही है। इसमें बी ही सी ऑप्शन गलत होना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि लजीज का मतलब ही होता है आपका बहुत ही स्वादिष्ट, तो यहाँ पे दोबारा से उसके साथ में बहुत का प्रयोग किया गया है तो ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है यथोचित किस समास का उदाहरण है? तो यहाँ पे यथोचित का मतलब होता है यथा धन उचित, यानी प्रति यथा बे भर नहीं इस तरह का आएगा तो वहाँ पे अव्ययी भाव समास हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा द्विगु समास का उदाहरण नहीं है? तो द्विगु जहाँ प्रयोग होता है वहाँ पे गिनती के लिए प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे भला बुरा होगा नहीं, द्वंद्व है। बखूबी भी नहीं होगा, ये है अव्ययी भाव समास। नवयुवक भी नहीं होगा, यहाँ पे आप देख रहे होंगे नौ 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 यहाँ पे गिनती नहीं है, नवयुवक का मतलब युवा व्यक्ति, लेकिन यहाँ पे पंचसेरी यानी पाँच सेर, तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अब दोस्तों इसके बाद मैं वीडियो ले आऊँगा अलग से हिंदी का, मैंने चूँकि अभी यहाँ पे सारे टॉपिक नहीं कवर किए हैं, मैं आपको यहाँ पे जो भी पढ़ा दूंगा उसके बाद अगर आप पेपर देंगे तो आपको एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, क्योंकि जो भी कन्फ्यूजन रहता है मैं उस पर ज़्यादा फोकस करता हूँ। अब यहाँ पे बात का धनी मुहावरे का अर्थ होता है वायदे का पक्का। उसके बाद नद्यागम, तो नदी धन आगम, यहाँ पे इसका सही संधि हो जाएगा। मन अनुकूल, तो मनो अनु, मनोनुकूल हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे देख थोड़ा सा डिफरेंस है आपको मात्रा में यहाँ पे देखना है, का में बड़ी ऊ की मात्रा लगी हुई है।
बाकी में यहाँ पे ना में छोटे की मात्रा होनी चाहिए, तो इसका सही ऑप्शन ए हो जाएगा। अब यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन शब्द भाववाचक संज्ञा है? तो यहाँ पे भाव एक मित्रता का भाव, यही एक संज्ञा है भाववाचक। पराधीन में कौन सा उपसर्ग है? तो परधन आधीन, तो ये हो जाएगा ए ऑप्शन। और यहाँ पे अनुगामी शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो अनु, इसका सही आंसर हो जाएगा। विलाप शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? तो यहाँ पे आप प्रत्यय हो जाएगा। मिल धन आप मिलाप। बंगाली शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग किया गया है? तो यहाँ पे बंगाल प्लस ई हो जाएगा, तो यानी ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। उसका भाई खेलता है, तो यहाँ पे उसका संबंध दर्शा रहा है भाई से, तो यहाँ पे संबंधवाचक हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्नवाचक सर्वनाम का उदाहरण नहीं है? तो कब, किन्हें, कहाँ, क्यों, कैसे, ये सभी प्रश्न के है, उसको यहाँ पे प्रश्नवाचक का नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा पुरुषवाचक सर्वनाम नहीं है? तो यहाँ पे हम, तुम, वह, ये सब पुरुषवाचक है, तो कौन ये प्रश्नवाचक है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। गौरी शंकर शब्द किस समास का उदाहरण है? तो यहाँ पे द्वंद्व समास हो जाएगा। कुछ लोग बोल रहे होंगे बहुव्रीहि है क्योंकि ये भगवान है, तो ऐसा नहीं है, यहाँ पे गौरी और शंकर हो जाएगा, तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द द्रव्यवाचक है? तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे द्रव्यवाचक संज्ञा यहाँ पे चमड़ा हो जाएगा, खटाई नहीं होगी क्योंकि ये भी एक भाववाचक संज्ञा है। मिठास, ठंड, ये इसमें से सी ऑप्शन सही हो जाएगा। चमड़ा द्रव्यवाचक संज्ञा है। पशु चर रहे हैं, इस वाक्य में पशु कौन सी संज्ञा है? तो यहाँ पे पशु जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा, क्योंकि ये एक जाति का बोध करा रहे हैं, तो ये जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमने 80 क्वेश्चन यहाँ पे थे हिंदी में, हमने 80 क्वेश्चन पूरे डिस्कस कर लिए हैं। ये मेरे ख्याल से शायद एस सीरीज थी, क्योंकि ऊपर कहीं पे सीरीज का ऑप्शन नहीं था, तो हमने 80 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं, जिसमें से हमने पैसेज छोड़ दिया है। पैसेज चूँकि पैसेज डिस्कस करने कोई मतलब नहीं, आप यहाँ पे आंसर देखेंगे तो खुद ही यहाँ पे आपको आंसर मिल जाएगा। दोस्तों एक क्वेश्चन और था यहाँ पे जो हमने डिस्कस किया था, उन्हें आपको दिखाया नहीं था, जिसमें आकांक्षा, लालसा और इच्छा था, तो ये क्वेश्चन इसका प्रूफ यहाँ पे भी दिया गया है। एक क्वेश्चन था जो जानने की इच्छा रखने वाला, जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु होता है, इसको भी मैंने आपको बताया है। एक प्रश्न था जो आ रहे थे था जिसमें देखिए हमने बताया था आपको अपूर्णभूत, वो भी यहाँ पे दिया गया है। काल चैप्टर में आप आएंगे तो 121 नंबर पे मिल जाएगा, यूनिवर्सल समान हिंदी राजपाल सिंह की पुस्तक में। ये पुस्तक आपके लिए बहुत उपयोगी है। आप वन डे एग्जाम के लिए कोई भी एग्जाम हो, आप इसको पढ़ लेंगे तो आपको कहीं से भी एक क्वेश्चन बाहर से आपके नहीं आने वाला है, क्योंकि बहुत सी पुस्तकों का जो है कलेक्ट करके एक पुस्तक बनाई गई है और इसमें अपने अल-, अलग से इनपुट डाले गए हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही लाभदायक हो सकती है।
तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको यहाँ पे सारे आंसर आपको क्लियर हो गए हैं। कोई कन्फ्यूजन रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। पुस्तक अगर आपको लेना है तो आप नियर मार्केट में जाएंगे, आप बोलेंगे आपको यूनिवर्सल सामान हिंदी की पुस्तक दे दीजिए तो मिल जाएगा। अगर आप अमेजन फ्लिपकार्ट कहीं से भी ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं तो वहाँ पे भी आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। अब इसके एक नया संस्करण भी अभी जो है आ गया है मार्केट में, आपको मिल गया, मिल जाएगा, आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। बाकी अगर आप हिंदी पढ़ना चाहते हैं तो अभी मैंने ज़्यादा पढ़ाया नहीं है, लेकिन जो बेसिक क्वेश्चन शुरू शुरू में रहते हैं वो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। और जो नहीं है पत्र लेखन पर मैं एक दूसरा वीडियो बनाऊंगा जिस जिसकी यहाँ पे हमने डिटेल में बताया था। अब उस पर क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में रहेगा तो आपको समझने में आसानी रहेगी। बाकी वाक्य का, संधि का सब कुछ मेरे मैटर हमारे पास है, मैं बनाया नहीं था क्योंकि मेरे चैनल पर ज़्यादातर फॉर्म से संबंधित वीडियो रहती हैं तो मेरे पढ़ाने के मुझे ज़्यादा समय मिल नहीं पाता, इस वजह से मैं जो है वीडियो बना नहीं पाता हूँ। तो अब समय निकालूंगा, अगर मुझे समय मिलता है तो मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। बाकी आप अगर पुस्तक लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं और आप पढ़ते रहिए। कोई कन्फ्यूजन तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी इसके आगे का पार्ट जो है जीके का, रीजनिंग का अगर होगा तो मैं वो लेके आऊँगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।